हाय दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी दोस्त Shruti Gupta और आज के वीडियो में मैं आपको पीरियड्स यानी मासिक धर्म जल्दी लाने के घरेलू उपाय बताने वाली हूं। जी हाँ दोस्तों, कभी होता है कि हमारा पीरियड काफ़ी देर से आता है, ठीक है, उसके वजह से हमें बहुत सारी टेंशन हो जाती है। कभी किसी पार्टी में जाना होता है या घर में कोई पूजा पाठ होती है, क्योंकि आजकल पूजा पाठ का सीज़न जो है, नवरात्र हैं आने वाले हैं, इसके अलावा शादी ब्याह भी होने वाली है। तो उस समय हम क्या करते हैं, पीरियड जल्दी लाने के लिए क्या करते हैं कि दवाई खा लेते हैं, ठीक है। मार्केट में जो दवाई मिलती है उसको खा लेते हैं ताकि हमारा जो पीरियड्स है वो टाइम से पहले आ जाए। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर दवाइयों का सेवन आप करते हो तो तुरंत तो आपका पीरियड आ जाएगा, आपको अच्छा लगेगा कि हाँ चलो एक बला टली। बट हाँ, इसका आप लंबे टाइम तक सेवन करते हैं तो इसके साइड इफ़ेक्ट भी पड़ते हैं। तो दवाइयों का सेवन ना करके आप कुछ घरेलू तरीके भी अपना सकते हैं जिसकी वजह से आप जो आपके पीरियड हैं वो टाइम से पहले भी आ जाएंगे। और रेगुलर जो जिनके पीरियड रेगुलर नहीं आते ना, इस टाइम की जो समस्या होती है पीरियड रेगुलर ना आने की, वो रेगुलर आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो बहुत ही सिंपल तरीके आपको बताऊंगी, ठीक है। एंड हाँ, इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होंगे। आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों यहाँ पे मैं कुछ तरीके बताने वाली हूँ आपको, तो जो भी आपको तरीका सही लगे आप उसका सेवन कर सकते हैं, ठीक है, उसको ट्राई कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो मैं तरीका आप लोगों को बताऊंगी, जो मैंने पर्सनली फील किया है, वो है खट्टी चीज़ें यानी विटामिन सी युक्त चीज़ें। दोस्तों बचपन में मुझे याद है जब मैं आठ या नौ या दस साल की, कुछ भी बोल सकते हो, उस साल में जब मैं थी तो दादी मुझे हमेशा खट्टी चीज़ें खाने से रोकती थी। उस समय की जो लड़कियां होती हैं उन्हें खासकर रोका जाता है, क्योंकि अगर हम खट्टी चीज़ें ज़्यादा सेवन करते हैं उससे क्या होता है, हमारा पीरियड जो है वो जल्दी आना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो अगर आप खट्टी चीज़ों का सेवन करते हैं तो आपका पीरियड जो है वो टाइम से पहले आ जाता है। एंड हाँ, खट्टी चीज़ों से क्या होता है, अनियमित पीरियड्स की प्रॉब्लम भी कम हो जाती है। तो आप खट्टी चीज़ों का सेवन करिए, विटामिन युक्त विटामिन सी युक्त चीज़ों का सेवन करिए। जैसे आप खीरा खा सकते हैं, गाजर खा सकते हैं, उसमें भी विटामिन सी बहुत पाया जाता है। एंड इमली है, नींबू है, इस तरह की खट्टी चीज़ों का सेवन करिए, ठीक है। तो आ, एक तो आपका टेस्ट भी अच्छा रहेगा और आपकी पीरियड्स की प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन हम ट्राई कर सकते हैं हल्दी। जी हाँ, आप हल्दी वाला दूध पी सकते हो या हल्दी के पानी को भी पी सकते हो, क्योंकि हल्दी की तासीर गर्म होती है। गर्म तासीर होने की वजह से पीरियड्स ये जल्दी लाती है। एंड हाँ दोस्तों, आपको बता दें, हल्दी तो आप आप सबको पता है कि हल्दी में बहुत सारे आयुर्वेदिक औषधीय गुण होते हैं जो बहुत सारी प्रॉब्लम को हल करते हैं। तो हल्दी हमारी पीरियड्स की प्रॉब्लम को भी हल करेगा।
दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपका पीरियड टाइम से पहले आ जाए तो आपको 15-20 दिन पहले से ही हल्दी वाले दूध या हल्दी का पानी पीना स्टार्ट कर देना चाहिए, जिससे आपका पीरियड टाइम से पहले आ जाएगा। और आप चाहते हो कि रेगुलर आपको पीरियड आए तो जो भी मैं रेमडी बताऊं, चाहे हल्दी की या कोई भी रेमडी बताऊं, तो आपको इससे रेगुलर यानी महीने में 25 दिन से 26 दिन इसको यूज करना है। जब आपको पीरियड आने आने वाले हों तो एक दो दिन पहले से आपको ये जो है टाइम जो है उससे पहले बंद कर देना है। एंड पीरियड के टाइम आपको ये कोई भी रेमडी ट्राई नहीं करनी है, ठीक है। और पीरियड जब आपके हो जाए उसके दो तीन दिन बाद आप फिर से वो रेमडी स्टार्ट कर सकते हैं, वो नुस्खे स्टार्ट कर सकती हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि इन सारी चीज़ों की तासीर गर्म होती है बहुत ज़्यादा, तो कुछ लोगों को नुकसान हो सकता है। तो पीरियड के टाइम आपको नहीं पीना है, पीरियड जब आपके नहीं हो तब आपको ये तरीके अपनाने हैं। पीरियड्स को जल्दी लाने के लिए, टाइम से पहले लाने के लिए आप सौंफ के पानी को भी ट्राई कर सकते हैं। जी हाँ, सौंफ का पानी, इसके लिए आपको क्या करना है, एक चम्मच सौंफ लेना है और चार कप आपको पानी लेना है। इसे उबालना है, उसके बाद ठंडा करना है और पूरे दिन में थोड़ा-थोड़ा करके ये चार कप पानी आपको ख़त्म करना है। दोस्तों, सौंफ में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो हमारे गर्भाशय को संकुचन, गर्भाशय में एक संकुचन पैदा करते हैं, जिससे हमारा मासिक धर्म समय से पहले आ जाता है। एंड इसका रेगुलर सेवन करेंगे तो अनियमित जो पीरियड्स की प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगी। एंड हाँ, अगर आपको पीरियड्स के दौरान बहुत ज़्यादा दर्द भी होता है तो आप सौंफ का सेवन कर सकते हैं। सौंफ के सेवन करने से पीरियड का दर्द जो होता है वो कम हो जाता है। दालचीनी भी हमारे शरीर के तापमान को बढ़ाती है और इससे पीरियड समय पर या फिर जल्दी आने की संभावना होती है। दालचीनी ना सिर्फ आपके मासिक धर्म को ठीक करती है, बल्कि जिन्हें पीसीओएस, पीसीओएस की शिकायत रहती है उसके इलाज में भी मददगार साबित होती है। और हाँ दोस्तों, अगर आपको हैवी पीरियड्स आने के की समस्या रहती है, बहुत लोगों को जो पीरियड्स हैं बहुत ज़्यादा मात्रा में आते हैं, तो पीरियड्स को कंट्रोल करने के लिए भी आप दालचीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, दालचीनी को आप आधी चम्मच दालचीनी को आप दूध के साथ सेवन कर सकते हैं। दिन में सुबह भी कर सकते हैं एंड रात में सोने से पहले भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप दालचीनी की चाय भी पीना स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। आप 20 से 25 दिन चाय पी के देखिए, आपके जो पीरियड्स की समस्या है वो हल हो जाएगी। आप अदरक के रस और शहद को भी ट्राई कर सकते हैं। दोनों की तासीर गर्म होती है। गर्म होने की वजह से हमारा जो पीरियड है वो समय पर या जल्दी आ जाता है। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अदरक का रस निकालना है और उसे शहद के साथ मिलाकर जो भी आपकी पीरियड की डेट है उसके एक हफ्ते पहले पहले से ही आपको सेवन करना स्टार्ट कर देना है, ठीक है। उससे क्या होगा कि आपका जो पीरियड है वो टाइम से पहले आ जाएगा। और हाँ, अगर आप ऐसा हर मंथ करती हैं तो आपका पीरियड एक टाइम से आना स्टार्ट हो जाएगा, रेगुलर हो जाएंगे आपके पीरियड्स, तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पीरियड्स को जल्दी लाने के लिए आपको कुछ टिप्स हैं उन्हें फॉलो करना चाहिए। जैसे आपको ऐसी चीज़ों का सेवन करना चाहिए जिससे हमारे शरीर का तापमान बढ़े, ठीक है। और इसके अलावा आप व्यायाम व्यायाम भी कर सकते हैं, योगासन कर सकते हैं, दौड़ सकते हैं या फिर डांस वगैरह जो एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है, उनको भी यूज कर सकते हैं, जिसके वजह से भी आपका जो पीरियड्स है वो टाइम से आ सकता है या जल्दी भी आ सकता है। और हाँ, अगर आप ज़्यादा तनाव में रहते हैं तो तनाव को बिल्कुल दूर कर दीजिए, क्योंकि तनाव जो होता है वो बहुत सारे नुकसान दे के जाता है। तो कभी भी अपने अपने दिमाग को तनाव में मत रखिए, ठीक है। और इसके लिए आप मेडिटेशन वगैरह भी कर सकते हैं। और अगर आपको बहुत ज़्यादा तनाव रहता है, ठीक है, तो आपके हार्मोन्स भी गड़बड़ हो सकते हैं, जिसके वजह से आपके पीरियड्स टाइम पर नहीं आ सकते हैं या फिर इनरेगुलर पीरियड्स की प्रॉब्लम जो है वो स्टार्ट हो सकती है। और हाँ, खाना पर ज़रूर ध्यान दें, क्योंकि हमें पौष्टिक आहार लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन टिप्स को फॉलो करिए और जो भी आपको उपाय पसंद आए उसे ज़रूर ट्राई करना। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर इनमें से कोई ऐसी चीज़ है जो जिससे आपके बॉडी को आपको एलर्जी है तो उसका सेवन बिल्कुल भी ना करें, ठीक है, फिर आपको नुकसान हो सकता है। एंड हाँ दोस्तों, अगर आपके पीरियड्स की कोई प्रॉब्लम है, यानी आपके पीरियड्स बहुत टाइम तक अनियमित आ रहे हैं, तीन तीन चार चार छः छः महीने का गैप आ रहा है, तो प्लीज़ आप डॉक्टर को दिखाइए। हो सकता है कि आपको कोई बीमारी हो या फिर कोई हार्मोन चेंजेस हो या फिर कोई भी इन्फेक्शन हो सकता है, तो डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही कोई उपाय करिए। तो दोस्तों I hope आज का वीडियो आप लोग के लिए यूजफुल हो। यूजफुल हो तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। एंड हाँ दोस्तों, इनमें से कोई भी उपाय आप ट्राई करिए, ठीक है, और उसका क्या रिजल्ट रहा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। अगर इससे पहले भी आप कुछ ट्राई कर चुके हैं और उसका क्या अनुभव रहा आपके साथ, वो भी मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। दोस्तों इस वीडियो को लेकर कोई भी मन में सवाल है तो कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। एंड हाँ दोस्तों, पीरियड्स को लेकर कोई भी सवाल है तो कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा तो घंटी के साथ आता है ऑल का बटन उसे भी क्लिक कर देना, ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।